हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे, सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। डियर, अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ ये है आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी। और मैं यहाँ देखना चाहूँ कि हर वक्त आपके पार्टनर आपके बारे में क्या कुछ क्या कुछ फील करते हैं और क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या कुछ उनमें बदलाव आ रहा है आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर क्या कुछ बदलना चाहते हैं। तो चलिए, मैं <clears throat> जो वीडियो बना रही हूँ इस वक्त, मैं इसलिए ऐसे वीडियो बना रही हूँ कि मैंने कल रात में जो वीडियो डाला था, मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी वीडियो बनाने की, और <clears throat> मैंने बोला था कि आप सबको मैं बताऊंगी। दरअसल बात यह है कि मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ क्योंकि हमारे कज़न ब्रदर की डेथ हो चुकी है और हार्ट अटैक हार्ट अटैक हुआ है, बट हम लोग को कुछ भी नहीं पता था और ये अचानक हुआ है। उम्र भी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन मैं यही बोलूँगी उनकी शांति के लिए, उनकी मोक्ष के लिए आप लोग भी उनको ब्लेस्ड करें, ठीक है, ताकि उनको मोक्ष मिले। थर्टी प्लस थे और उनकी एज कुछ भी नहीं थी और अचानक से मॉर्निंग में उन्होंने पानी पिया और मॉर्निंग उठने के बाद नौ बजे के करीब वो उठे और वो पानी पिया और वहीं पे गिर गए, ठीक है। तो अचानक से ये सब खबर सुनने से कोई भी इंसान टेंशन में चला जाता है, तो इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ, इसलिए मैं ऐसे वीडियो भी बना रही हूँ, ठीक है। और मैं बहुत जल्द वीडियो लाऊंगी, अभी हिम्मत नहीं हो रही है, लेकिन हाँ, कुछ हमारी सोल सिस्टर ने मुझे व्हाट्सएप पे बात किया है, उन्होंने हीलिंग दी है, मुझे मोटिवेट किया है और शुरू का सुबह का जो होता है वो राधे कृष्ण सुनना चाहती हैं, तो मैं बहुत जल्द लाऊंगी, लेकिन हिम्मत जुटा रही हूँ। अचानक से ये न्यूज़ मिलने से हर इंसान बहुत परेशान हो जाता है और बहुत हेडक भी हो रहा था, मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी, इसलिए <clears throat> उनके मोक्ष के लिए, उनकी शांति के लिए प्रेयर प्रार्थना कीजिए आप लोग भी, ठीक है। और मैं जल्द से जल्द वीडियो बना पाऊँ। बहुत अच्छा इंसान रहे हैं वो, बहुत ही प्यारा, लेकिन ईश्वर ने उनको बहुत जल्द बुला लिया, तो उनके लिए उनके लिए ज़रूर उनको ब्लेस्ड कीजिए ताकि वो उनको मोक्ष मिले और शांति मिले, ठीक है। तो चलिए, मैंने ये आपको बता दिया, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ और हो सके तो कभी कभी मैं अभी नहीं बना पाऊंगी बीच बीच में, इसलिए मेरी हिम्मत नहीं हो रही है। सही पूछो तो मेरी हिम्मत नहीं हो रही है, बिल्कुल नहीं हो पा रही है, फिर भी मैं कोशिश कर रही हूँ आप लोग के लिए। इसलिए मैं बोलना चाहूँगी कि अपना हेल्थ पे ज़रूर ध्यान दे, खाने पीने पर ज़रूर ध्यान दे, अपनी फैमिली मेम्बर्स का ज़रूर ध्यान रखें, इग्नोर ना करें। हेल्थ इशू होती हो, कुछ भी होती हो तो प्लीज़ उन्हें इग्नोर ना करें, ठीक है।
क्योंकि इंसान जब धरती पर आता है तो कुछ अपना लक और किस्मत लेकर आता है, कुछ संघर्ष लेकर आता है, लेकिन हमें जीना है और कुछ कर कर दिखाना है, ठीक है? और बातों को ना छुपाया करें, अंदर दिल में बात ना दबाया करें, अपनी बात ज़रूर शेयर किया करें, ठीक है? तो चलिए मैं देखती हूँ उनकी करेंट एनर्जी क्या है, वो क्या कुछ सोच रहे हैं और हर पल वो क्या सोचते रहते हैं डियर। चलिए मैं यहाँ देखती हूँ। ये वीडियो ऐसे बना रही हूँ, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा, मेरी हिम्मत नहीं हो रही है, फिर भी मैं कोशिश करूँगी और वीडियो को इग्नोर भी मत करना बाबू आप लोग, है ना। देखिए यहाँ पे जो मुझे दिख रहा है बाबू, ये पर्सन ना बहुत ज़्यादा आपको मिस ज़रूर कर रहे हैं, ठीक है। हो सकता है इसमें मेरे कुछ व्यूवर्स, मेरे व्यूवर्स मुझे लग रहा है कि आप प्रेग्नेंट हो या फिर प्रेग्नेंट होना चाहते हो या फिर अपने पार्टनर के बच्चे की माँ भी बनना आप चाहते हो या फिर आप मेल हो तो आप पेरेंट्स बनना चाहते हो, ऐसी एनर्जी आ रही है आपकी भी और आपके पार्टनर की भी। लेकिन आपके पर्सन जो हैं कुछ डिसीजन तो लेना चाह रहे हैं डियर, ठीक है, कुछ डिसीजन लेना चाह रहे हैं या फिर उन्होंने डिसीजन ले लिया है, ठीक है। देखिए इस वक्त ये पर्सन काफी सोच रहे हैं, हो सकता है इन्होंने आपके ऑफर को कभी की, हो सकता है आपने ऑफर किया हो और आपको इग्नोर किया हो, ठीक है, मिसजज किया हो। इस वक्त वो पर्सन काफी सोचते हैं, ऐसा नहीं है इस वक्त ही सोचते हैं, आप उनकी सोच से बाहर बिल्कुल नहीं हो, लेकिन ये चाहते हैं डियर। देखिए आज मॉर्निंग की एनर्जी देखी जाए तो ये पर्सन आपके बारे में बहुत कुछ फील कर रहे थे कि उन्होंने आपके साथ क्या कुछ किया, ठीक है। और कहीं ना कहीं ये पर्सन आज सुबह ये भी सोच रहे थे कि आपको सारी खुशियां मिलनी चाहिए जो आप डिजर्व करते हो, ठीक है। हो सकता है ये मैरिड भी हो सकता है ये सिंगल भी हो सकता है ये अनमैरिड भी हो, लेकिन फिर भी आपके चेहरे की ये खुशी देखना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि आप लाइफ में अब आगे बढ़ो, ठीक है। अपने इमोशंस को दबाते हुए देखिए ये पर्सन अगर आपसे कांटेक्ट भी कर रहे हैं तो ये पर्सन हर वक्त आपके बारे में सोचते हैं, लेकिन अपने इमोशंस को बहुत दबाते हैं और छुपाते हैं। अपने इमोशंस को छुपाना, कंट्रोल करना इनकी आदत जरूर है, लेकिन यहाँ उनके दिल में, अंतर आत्मा में आपकी जो प्यार, आपके लिए जो प्यार है वो अनकंडीशनल है। लेकिन ये चाहते हैं कि कुछ अगर इन्होंने डिसीजन ले लिया है मैरिज से रिलेटेड, कमिटमेंट से रिलेटेड कहीं, तो ये खुश नहीं है डियर। और आपकी बातें याद करना, आपको इन्होंने प्रॉमिस किया या फिर आपके साथ इन्होंने बहुत प्यार किया और बातें छुपाई, इस बात का इनको पछतावा है, रिग्रेट है डियर। देखिए इनको एक बार लेकिन चाहते हैं कि आपसे वो मिले, मिलने का मौका सो, सोच रहे हैं डियर। लेकिन मुझे लग रहा है कि बहुत लोग का, बहुत लोग का मैं देख पा रही हूँ कि बहुत जल्द रीयूनियन होती दिखाई दे रही है, ठीक है।
यहाँ पे टेन ऑफ़ कप्स की एनर्जी है। फैमिली, देखिए फैमिली उनकी भी फैमिली हो सकती है और ये आपके साथ फैमिली देखते हैं डियर, लेकिन कुछ ऐसी मजबूरियाँ आ गई है जहाँ इन्होंने डिसीज़न लिया है। और कुछ के पार्टनर यहाँ ऐसे भी हैं कि जहाँ इनके लाइफ में टॉक्सिक लोग हैं, वहाँ से ये निकलना चाहते हैं डियर। ऐसा नहीं है कि इन्होंने आपके एकदम डिसीज़न ले लिया, नहीं, अब ये खुद को बैलेंस करना चाहते हैं और कुछ डिसीज़न लेना चाहते हैं और टॉक्सिक रिलेशनशिप से, टॉक्सिक लोगों से ये निकलना चाहते हैं। उनको फील हो रहा है इस वक्त, ठीक है, कि मैंने क्या खोया है, मैंने तुम्हें खोया है और ये खोना इनका ज़िंदगी को पूरी तरह बर्बाद करना है, ठीक है। इन्हें पता है कि मैंने क्या खोया है और तुम्हें खोना मेरी ज़िंदगी को बर्बाद करना है। कुछ ऐसे वादे, कुछ ऐसे पल, कुछ ऐसी मेमोरीज को वो याद कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त ये पर्सन कुछ करना भी चाहते हैं, करियर पर भी फोकस बहुत ज्यादा कर रहे हैं, लेकिन काम पर भी फोकस, करियर पर भी फोकस, फाइनेंस पर भी फोकस, उस पर से आपकी चाहत उन्हें चाहिए, सपोर्ट चाहिए, लेकिन क्या कर सकते हैं इन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। हो सकता है मेरे कुछ व्यूअर्स के पार्टनर की मैरिज ठीक हुई हो या कमिटमेंट हो चुकी हो या फिर बहुत जल्द उनकी मैरिज होने वाली हो, लेकिन ये पर्सन दिल से नहीं कर रहे डियर। उनको पता है कि आपको उन्होंने रुलाया है, लेकिन ये पर्सन के अंदर रिग्रेट बहुत है कि उन्होंने अपने प्रॉमिस को नहीं निभाया है। एक खूबसूरत दुनिया, एक सुंदर सा घर आपके साथ बसाना चाहते हैं। आज भी ऐसा नहीं है डियर कि ये आपके साथ नहीं चाहते हैं, एक कसम कसम में जरूर हैं, एक खूबसूरत दुनिया आपके साथ बसाना चाहते हैं ये पर्सन। बहुत प्लानिंग आज भी करते हैं डियर, रात को नींद नहीं आती है, काफी करवटें ये पर्सन बदल रहे हैं, करवटें बदलते रहते हैं, वो प्लानिंग करते हैं डियर। ऐसा नहीं है कि इन्होंने, अगर इन्होंने कुछ डिसीजन लिया है तो आपको उन्होंने छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। यहाँ पे आगे क्या करना है, नहीं करना, इस रिश्ते को कैसे नाम देना है, इसके बारे में भी ये सोच रहे हैं। किस तरह अपने लाइफ में आपको वो एक्सेप्ट करें। ऐसा नहीं है पेरेंट्स से अभी भी ये बात कर रहे हैं, फैमिली में अभी भी बात कर रहे हैं, लेकिन यहाँ का थर्ड पार्टी इशू अगर देखा जाए जो टॉक्सिक रिलेशनशिप में है, देखिए डियर आपके पर्सन बखूबी समझ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, थर्ड पार्टी को लेकर बखूबी समझ रहे हैं कि वो क्या प्लानिंग कर रहा है या कर रही है, वो कहीं ना कहीं कुछ साजिश रच रहा है या रच रही है आपको बदनाम करने का, मतलब आपके खिलाफ कुछ ना कुछ साजिश रच रहे हैं, आपको पेन देने का, आपको टॉर्चर करने का, ये थर्ड पार्टी की प्लानिंग चल रही है और ये आपके पर्सन बखूबी समझ रहे हैं और जान रहे हैं, जिस वजह से ये पर्सन को हार्ट ब्रेक हुआ है, पेन में है, दर्द में है, स्टक है इस वक्त, ठीक है। आने वाले समय में आपके पार्टनर आने वाले समय में वो आपको कमिटमेंट भी देना चाहेंगे, ऐसी एनर्जी, क्योंकि इनकी थॉट्स मुझे ऐसी ही दिख रही है। आने वाले टाइम में अगर ये डिसीजन इन्होंने ले लिया तो कमिटमेंट आपको ही देंगे, लेकिन यहाँ थर्ड पार्टी साजिश बहुत रच रहा है या रच रही है, जो कि उसके मनसा काम तो नहीं कर रहे हैं लेकिन फिर भी आपको ट्रिगर करना चाहता है या चाहती है, चाहे डीपी स्टेटस या गॉसिप, आपको बदनाम करना, किसी तरह से आपके पीछे थर्ड पार्टी पड़ा हुआ है या पड़ी हुई है।
लेकिन ये कहीं ना कहीं जैसे वो अपने मतलब अगर करेंट पार्टनर है, अगर फैमिली है इनकी तो कहीं ना कहीं ये पर्सन सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, लेकिन जब इंसान के ऊपर कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती है तो उनको दिमाग काम करना बंद कर देता है, ठीक है? मेरे व्यूअर्स, आपको 24 घंटे अलर्ट रहना है। 24 घंटे आपको बिल्कुल अपने आप में रहना है, अपने ऊपर फोकस करना है। 24 घंटे में मुझे लग रहा है कि कोई आपको ट्रिगर कर सकता है। कंट्रोल फैमिली में भी हो सकती है, फ्रेंड में भी हो सकती है, जहाँ आप काम करते हो वहाँ भी हो सकता है, किसी से भी कहीं भी आपको ट्रिगर करने की साजिश चल रही है। कंट्रोल कीजिएगा। उन्हें मजबूर किया जा रहा है, ठीक है? कुछ निगेटिविटी होती है, कुछ थर्ड पार्टी है, तो कहीं ना कहीं मजबूर किया जाता है आपको परेशान करने के लिए, ठीक है? तो यहाँ पे आपको कंट्रोल रहना है। देखिए, आपके पर्सन इस वक्त दर्द पेन में है, काम पर फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे सबसे बड़ी बात मेरे व्यूवर्स, मेरी सोल सिस्टर, मेरे सोल ब्रदर्स, मैं कहना चाहूँगी, यहाँ पे आपको मेंटली फिजिकली स्ट्रांग बनना है। देखिए सिचुएशन कैसी कैसी आ रही है, फिर भी मैं काम कर रही हूँ, ऐसा नहीं है कि लगातार कर रही हूँ। हाँ, इधर मैं एब्सेंट जरूर कर रही हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं जो काम होता है उसे करना चाहिए, ठीक है? तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात कि सेल्फ लव, खुद को बदलना है आपको, कदर करनी है आपको। और ये पर्सन भी चाहते हैं कि आप अपने लाइफ में डिसीजन ले सकते हो, आप अपने लाइफ में डिसीजन ले सकते हो या फिर लाइफ में आप आगे बढ़ सकते हो। अभी करेंट में वो सोच रहे हैं कि आप लाइफ में आगे भी बढ़ सकते हो, आप लाइफ पार्टनर भी ढूंढ सकते हो और किसी से अच्छा आप मैरिज भी कर सकते हो जो आपको खुशी दे। दरअसल ये चाहते हैं आपको खुश देखना, और आप खुश रहोगे तो ये भी खुश रहेंगे। आने वाले समय में ये खुद पर्सन आपको आपसे कांटेक्ट करना चाहेंगे, क्योंकि उनको पता है बोलना और कहना ये बहुत आसान होता है, लेकिन निभाना बहुत ही मुश्किल होता है। इन्होंने तो कह दिया डियर, लेकिन अंदर से ये स्टक वाली एनर्जी में है। बहुत दिल कर रहा है कि आपसे वो मिले और बात करे, लेकिन क्या करे, ऐसी सिचुएशन आकर खड़ी हो गई, ना उधर डिसीजन ले पा रहा है ना ही आपकी तरफ डिसीजन ले पा रहे हैं, लेकिन ये रीयूनियन चाह रहे हैं। देखिए हार्ट ब्रेक की एनर्जी भी आई है, ठीक है, लेकिन मेरे व्यूअर्स आपके रास्ते, आपकी सोच बदल रहे हैं, ठीक है, आपकी हिम्मत बढ़ रही है। यहाँ पे स्ट्रेंथ की जो एनर्जी होती है, तो कहीं ना कहीं अब आप पास्ट को let go करने की कोशिश कर रहे हो या आपने हिम्मत बना रही है कि मुझे डिसीजन लेना है, ये आपकी एनर्जी मैं देख पा रही हूँ। आने वाले समय में आप स्ट्रांग हो रहे हो, हिम्मत बढ़ रहे हो, डिसीजन आप भी ले रहे हो, लेकिन बहुत लोग का 24 घंटे में कॉल मैसेज रिसीव होने वाला है डियर, ठीक है। लेकिन रीयूनियन की भी प्लानिंग चल रही है कुछ लोग की, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे मैं बोलूंगी ट्रिगर मिल सकता है, आपको कंट्रोल रहना है, क्योंकि आपके पार्टनर की भी एनर्जी यहाँ बिल्कुल सही नहीं दिख रही है और अपने ऊपर कंट्रोल करने की जरूरत है। और देखिए यहाँ पे आप हो सकता है मेरे व्यूअर्स आप अभी मैसेज कॉल मैसेज भी आ रहा है, आप लोग बात भी कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं मैं यहाँ देख पा रही हूँ यहाँ पे आप समझ रहे हो, अब आप समझ रहे हो, कंट्रोल कर रहे हो, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे मुझे एनर्जी में आपकी उतार चढ़ाव मुझे दिख रही है, ठीक है। हो सकता है कभी आपकी लो एनर्जी हो, कभी हाई वाइब्रेशन हो, कभी आपको हेडेक हो, तो यहाँ पे आप अपने हेल्थ पर भी ध्यान दें, यादों से निकलें। लेट गो तो कर रहे हो, यहाँ पे दिख रहा है कोशिश बहुत कर रहे हो, स्ट्रेंथ इकट्ठा कर रहे हो। द मैजिशियन की भी एनर्जी यही कह रही है कि आपका मैनिफेस्टेशन पावर बहुत स्ट्रांग हो रहा है, आप मैनिफेस्ट भी कर रहे हो, लेकिन कहीं ना कहीं आप पास्ट से निकल रहे हो। लेकिन इस वक्त आपको 24 घंटे में खुद को कंट्रोल करना है, क्योंकि बेचैनी भी बढ़ सकती है, स्ट्रेंथ भी बढ़ सकता है, एनर्जी में उतार चढ़ाव होगा और आप आगे बढ़ रहे हो, ठीक है, आप आगे बढ़ रहे हो। प्लीज यहाँ पे आप, मैं बोलना चाहूंगी कि खुद पर ज्यादा इस वक्त फोकस करने की जरूरत है, क्योंकि देखिए डिसीजन आप भी कुछ लेना चाहते हो और वो भी डिसीजन लेना चाहते हैं। यहाँ पे मेरे व्यूवर्स मैं बोलना चाहूंगी कि सोलर प्लेक्सस चक्रास जो होते हैं उस पर आप काम करेंगे ना तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। किसी के लिए फॉर्चून, व्हील ऑफ फॉर्चून मैं देख पा रही हूँ, <clears throat> व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी कि आप ओल्ड सोल जरूर हो, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा आप देखो, हो सकता है इस वक्त मेरे कुछ व्यूअर इनमिच्योर की एनर्जी में, कुछ लोग मैं देख रही हूँ कि मिच्योर आप हो रहे हो, ऐसी भी एनर्जी, मैंने एनर्जी में उतार चढ़ाव बोला है, ठीक है। यहाँ पे आपको बात, पुराने बातों को भुलाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे पुरानी बातों को भुलाने की कोशिश करो, इसलिए मैं बोल रही हूँ स्ट्रेंथ की एनर्जी आई है, लेट गो की एनर्जी आई है, सौरों की एनर्जी आई है। तो मेरे कुछ व्यूअर्स आप ज्यादा मत सोचें, यहाँ पे दिख रहा है कि सौरों में भी मेरे व्यूअर्स हो, ठीक है। यहाँ कभी उदास, कभी स्टक होना, कभी परेशान होना, तो ये सब लो और हाई वाइब्रेशन आप लोगों में देख पा रही हूँ। यहाँ पे आप लोग डिवाइन से बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन आप फील कर रहे हो और कुछ के पर्सन भी डिवाइन से बहुत ज्यादा कनेक्शन फील कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि प्लानिंग और डिसीजन आप दोनों लेना चाहते हो या फिर अपने लाइफ में कुछ आगे करना चाह रहे हो, और आपके पर्सन भी अगर उन्होंने डिसीजन ले लिया है मैरिज से रिलेटेड, कमिटमेंट से रिलेटेड किसी और के साथ, तो वो खुश नहीं है। ये फिर भी फ्यूचर आपके साथ देख रहे हैं। इसलिए मैं बोल रही हूँ कि यहाँ पे इस वक्त आपको सेल्फ लव करने की जरूरत है। यहाँ पे खुद को मजबूत बनाइए, क्योंकि स्ट्रेंथ की एनर्जी, द मैजिशियन की एनर्जी, व्हील ऑफ फॉर्चून की एनर्जी कहीं ना कहीं आपका ग्रोथ, आपका लक आपका साथ दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपकी एनर्जी में उतार चढ़ाव रहेगी, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे आपके पर्सन कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, कॉल मैसेज तो करेंगे ही डियर, लेकिन रीयूनियन की प्लानिंग कर रहे हैं। यहाँ पे मेरे व्यूअर्स आप 24 घंटे के लिए मैं बोलना चाहूंगी कि आप अपने स्ट्रेंथ को बिल्कुल स्ट्रांग बना के रखें। यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आपको कोई ट्रिगर कर सकता है, ठीक है, ओवर थिंकिंग कर सकते हो, लेकिन cut clear cancel, cut clear cancel ऐसे आप करो, cut clear cancel, negativity let go. यहाँ पे सोलर प्लेक्सस पे आप काम कीजिए, ठीक है। यहाँ पे वो बात बहुत जरूरी है, आपके अंदर जो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आपका डगमग हो रहा है डियर, ठीक है? ठीक है, यहाँ पे कोई प्रेग्नेंट है तो प्लीज मैं बोलूँगी यहाँ अपना ख्याल रखें। कोई अगर प्रेग्नेंट है तो अपना ख्याल रखें, ठीक है? यहाँ अगर कोई है प्रेग्नेंट तो बहुत फोकस रहे अपने ऊपर। आप देखिए, आपके पर्सन कहना चाहते हैं द मजिशियन आपको ये मैनिफेस्ट करें कि कुछ भी मिरेकल्स हो और आप लोग मिरेकल्स देख रहे हो, यूनिवर्स का मिरेकल मिरेकल्स देख रहे हो। यहाँ पे आपके पर्सन चाहते हैं कुछ ऐसा मिरेकल्स हो जाए और सब कुछ बढ़िया हो जाए। एहसास उन्हें बहुत हो रहा है डियर, और ये कहना चाहते हैं तुम बहुत खास हो मेरे लिए। देखिए, हर इंसान के अंदर कसमकस होता है, नहीं तो ये दुनिया, ये संसार नहीं चलता है ना। तो यहाँ पे इंसान को परखने के लिए, जानने के लिए, खुद को बैलेंस करने के लिए बहुत कुछ बदल सकता है, इसलिए। और अगर आप अभी भी स्टक में हो तो आप रेड तारा मंत्रा का उच्चारण कीजिए, ओम चैंटिंग कीजिए, सेवन चक्रा का मेडिटेशन कीजिए और नमः शिवाय का जाप कर सकते हो, ओम क्लीम कृष्णाय नमः का जाप कर सकते हो। अगर आप प्रेग्नेंट हो या फिर आपका कॉन्फिडेंस लेवल घर घट रहा है, नहीं आप कर रहे हो कुछ बैलेंस, तो यहाँ पे आप हनुमान चालीसा पढ़ सकते हो। करियर के लिए, अबंडेंस के लिए, सक्सेस के लिए बजरंगबली का जाप कर सकते हो, उनसे हेल्प ले सकते हो, बाबा बजरंगबली का बारह नाम ले सकते हो, ठीक है। और शनिदेव के बारे में मैंने बोला ही, हर शनिवार आप जाओ, शनिदेव की पूजा करो, दिया आप दीपक दिखा सकते हो, तो ये सब काम करो, ठीक है। इससे क्या होगा, ब्लॉकेज भी होंगे, कर्मा भी रिलीज होंगे। और हाँ, यहाँ पे आप लोग को डोनेट करने की जरूरत है, ठीक है। तो एनर्जी में उतार चढ़ाव है, लेकिन यहाँ बहुत सतर्क और सावधान भी रहना, क्योंकि एक एनर्जी है, एनर्जी में उतार चढ़ाव है, ठीक है। आपके बारे में सोच काफी रहे, प्यार बहुत करते हैं, डिसीजन को लेकर कभी काफी सोच रहे हैं और यहाँ पे आप भी डिसीजन लेना चाहते हो, है ना। तो यहाँ पे फोकस रहिए आप अपने ऊपर। देखिए, इस वक्त ये पर्सन सोचे कैसे तुमसे मिलकर दिल की सारी बातें शेयर करूं। My God, आपके सिवा उनको कुछ भी नजर नहीं आता। बहुत स्टक वाली एनर्जी है, बहुत कंफ्यूजन, बहुत दर्द में कि इन्होंने पास्ट में कुछ ऐसे डिसीजन लिए हैं जिस वजह से ये पर्सन अंदर से पेन में है। कुछ इन्होंने बहुत मतलब अच्छा नहीं लिया इन्होंने डिसीजन, जिस वजह से आपको वो दर्द दे रहे हैं। ये कहना चाहते हैं आप जिस चीज में खुश हो, आप जहां भी खुश हो, आप डिसीजन ले सकते हो। लेकिन डियर, ये इंसान इस वक्त जिस पेन में है, इसलिए ये पर्सन ऐसे बोल रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि आप उनकी व्हील ऑफ फॉर्चून हो, आप उनकी सनशाइन हो। इतना आसान नहीं है कि वो मूव ऑन कर दे। हो सकता है कि कहीं टॉक्सिक रिलेशनशिप से ये मूव ऑन कर दे, ये भी हो सकता है। मूव ऑन की एनर्जी आ रही है, सिचुएशन इनका, इनके लाइफ का अच्छा नहीं है डियर, ठीक है। कुछ ना कुछ इनको ट्रिगर करना, मैनिपुलेट करना, इनको पेन देना और थर्ड पार्टी के बारे में आपके पार्टनर बखूबी समझ रहे हैं कि उनको कैसे दर्द पेन दिया जाता है, कैसे आपको पेन दिया जाता है, ये थर्ड पार्टी अपना चाल चल रही है या चल रहा है डियर। तो चलिए, ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी। तो वीडियो आपको कैसी लगी, मैंने आपको सारा स्टोरी बताया है। मैं अगला वीडियो भी लाऊँगी, लेकिन अगर मैं नहीं ला पाई तो प्लीज सॉरी, लेकिन मैं कोशिश करूंगी, ठीक है। तो ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो जरूर लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन जरूर दबाएं dear. God bless you and thank you. और मैं बोलना चाहूंगी अपना हेल्थ का जरूर ध्यान दें, ठीक है। God bless you.